नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और आप एक नया बिजली का कनेक्शन लेना चाहते हैं तो आप घर बैठे कैसे ले सकते हैं। आप घर से ही जो है इसे ऑनलाइन करेंगे और जो भी पेमेंट है पेमेंट करेंगे और मीटर ले आके विभाग की तरफ से आपके यहाँ लगा दिया जाएगा। यानी कि शुरू से लेके हम आपको लास्ट तक बताएंगे, यानी कि फॉर्म भरने से लेके मीटर लगवाने तक का पूरा कंप्लीट प्रोसेस। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आने वाली ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि फॉर्म अप्लाई करने के लिए triple W U P energy dot in, यहाँ पे देख सकते हैं triple W U P energy dot in की इस वेबसाइट पे आना होगा। इसका लिंक जो है आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे ये पेज आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद में स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे कनेक्शन सर्विस वाले में जाएंगे तो अप्लाई फॉर न्यू इलेक्ट्रिसिटी झटपट कनेक्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे कुछ डिटेल आई है, जैसे घरेलू और घरेलू बीपीएल के लिए, गैर बीपीएल के लिए और कमर्शियल के लिए, हाँ, कितने लोड के लिए और कितने किलोवाट तक का कनेक्शन ले सकते हैं, सारा कुछ यहाँ पे बताया गया है, तो आप इसे देख सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो सबसे पहले नए पंजीकरण हेतु यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आवेदक का नाम, जिसके नाम से आप कनेक्शन लेना चाहते हैं उसका नाम डालेंगे, उसकी जन्म तिथि यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे अगर ईमेल आईडी है तो डाल सकते हैं, नहीं है तो इसे छोड़ सकते हैं। और यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे और ये कैप्चा कोड यहाँ पे डाल के रजिस्टर यानी कि पंजीकृत पंजीकृत करें के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी मोबाइल नंबर डाला है उस पर एक जो है यूज़र नेम और पासवर्ड जो है चला जाएगा और उसके बाद में बैक टू लॉगिन हो जाना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको क्या करना है, वही लॉगिन आईडी जो यूज़र नेम गया है पीसीएल करके गया होगा तो उस यूज़र नेम को यहाँ पे डालना है और जो पासवर्ड गया है पासवर्ड को यहाँ पे डालना है और एक कैप्चा कोड जो यहाँ पे दिख रहा है इस कैप्चा कोड को यहाँ पे डाल के और नीचे जो है लॉगिन वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपका जो प्रोफाइल है यानी डैशबोर्ड है खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा no new electricity connection application form यानी कि नया विद्युत संयोजन आवेदन पत्र, आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में न्यू एप्लीकेशन नया आवेदन, आपको अप्लाई आवेदन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे अप्लाई आवेदन करें के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे ये पूरा फॉर्म ही आपके सामने खुल के आ जाएगा। और यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है कि आपको जेपीजी या फिर जेपीईजी फॉर्मेट में 100 केबी तक की जो है मैक्सिमम साइज जो होगा 100 केबी तक की एक फ़ोटो जो है आपको अपलोड कर लेना है। तो मैंने फ़ोटो पहले से ही स्कैन करके रखा है और मैं इस फ़ोटो को यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ।
अपलोड करने के बाद में अब यहाँ पे आप कैसे फॉर्म भरना है, यहाँ पे देखिए आपूर्ति, आपूर्ति का उद्देश्य यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप कमर्शियल लेना चाहते हैं, इंडस्ट्रियल लेना चाहते हैं या टेम्परेरी लेना चाहते हैं, डोमेस्टिक। अगर आप घरेलू यानी घर के लिए जो सभी के पास होते हैं घर में घरेलू कनेक्शन लेना चाहते हैं तो आप सिंपल सा डोमेस्टिक के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पे single to multi pointer conversion अगर आपके बिल्डिंग में जो है लगा हुआ है तो आप यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। तो यहाँ पे हम नो ही रहने देते हैं। और यहाँ पे अगर आप बीपीएल कार्ड धारक हैं तो आप यस करेंगे, अगर हैं तो आपको यहाँ पे उसकी फ़ोटो भी जो है अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे हम बीपीएल कार्ड धारक नहीं है तो हम इसे नो कर देते हैं। उसके बाद में यहाँ पे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट जो भी आपका ज़िला है सेलेक्ट कर लेना है, अपने ज़िले का नाम यहाँ से क्लिक करेंगे और जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फिर इधर साइड में आएंगे डिवीज़न का नाम, जो भी आपका डिवीज़न है आप यहाँ से डिवीज़न का नाम सेलेक्ट करेंगे। अगर आपको डिवीज़न नहीं पता है तो आप जो है उन्नीस बारह जो कि विद्युत विभाग मध्यांचल की जो है हेल्पलाइन नंबर है उस, उस पर यानी कॉल करके आप पूछ सकते हैं जो है कि आपका जो डिवीज़न है कौन सा है। तो आप हेल्पलाइन नंबर पे उन्नीस बारह फ़ोन करके आप पूछ सकते हैं। उसके बाद नीचे जाएंगे, आप कितने किलोवाट का कनेक्शन लेना चाहते हैं, तो वैसे घरेलू कनेक्शन जो है ज़्यादातर एक किलोवाट का ही लिया जाता है। तो कम से कम यहाँ पे बताया गया है कि अधिकतम लोड एक किलोवाट का जो है आप ले सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं अधिकतम लोड एक किलोवाट, तो हमें एक किलोवाट का यहाँ पे कनेक्शन लेना है। आवेदक का नाम यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद नीचे जेंडर सेलेक्ट करेंगे कि आवेदन मेल है या फीमेल है। और उसके बाद में यहाँ पे नीचे जाएंगे मैरिटल स्टेटस में यहाँ पे क्लिक करेंगे कि आवेदक मैरिड है यानी विवाहित है या अविवाहित, अगर विवाहित है तो विवाहित के ऊपर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे क्या करेंगे, फिर उसके पति का नाम डाल देंगे। अगर वो पुरुष आवेदक है यानी कि मेल कैंडिडेट है तो उसके पिता का नाम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे उसके माता का नाम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आपका एक रहेगा जो आपने रजिस्ट्रेशन करते समय डाला था। वैकल्पिक वाले में दूसरा मोबाइल नंबर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अन्यथा खाली भी छोड़ सकते हैं। ध्यान दीजिएगा जहाँ पर ये स्टार लगे हुए हैं उन्हें भरना कंपलसरी है, और जहाँ पर स्टार नहीं लगा, जैसे यहाँ पे स्टार नहीं लगा तो इसे आप खाली भी छोड़ सकते हैं। व्यवसाय में आप क्या करते हैं, कृषि करते हैं, क्या करते हैं, या मजदूरी लेबर जो भी करते हैं, आप यहाँ पे अपना व्यवसाय डालेंगे। फिर नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको पत्राचार का पता यानी करेस्पॉन्डेंस एड्रेस डालना है, मकान नंबर और यहाँ पे भवन या कॉलोनी का नाम, और यहाँ पे लैंडमार्क यानी कि कोई भी जो आपके जहाँ पे आप कनेक्शन लगाना चाहते हैं वहाँ पे कोई यानी कि कोई यानी कि बड़ा यानी कि स्थान हो या फिर कोई जगह का नाम हो तो यहाँ पे आप लैंडमार्क डाल सकते हैं, और अन्यथा इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। जैसे नियर में कोई मंदिर हो, स्कूल हो, कॉलेज हो तो उसे आप यहाँ पे दिखा सकते हैं लैंडमार्क में। यहाँ पे मोहल्ला डालेंगे और यहाँ पे आपको अपना जनपद जो है जो भी है सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से, और उसके बाद में यहाँ पे अपना पिन कोड डाल देंगे। ये सारा डालने के बाद में फिर आपको यहाँ पे परमानेंट एड्रेस भरना है।
तो अगर आपका परमानेंट एड्रेस और ये जो करेस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों सेम है तो आपको क्या करना है, इस वाले पे टिक मार्क लगा देना है। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है यदि आपका अस्थायी पता व पत्राचार पता समान है तो आपको क्या करना है, इस वाले पे चेक बॉक्स पे टिक मार्क लगा देना है। तो नीचे का एड्रेस आपको नहीं भरना होगा। अगर अलग अलग है आपका करेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों अलग अलग है तो दोनों आप अलग अलग भरेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको स्थल का पता देना है जहाँ पर कि आपको कनेक्शन लेना है, उसका खसरा नंबर, मकान नंबर या प्लॉट नंबर इसमें डालना है, भवन कॉलोनी का नाम इसमें डालना है, लैंडमार्क आपको इसमें डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे मोहल्ले का नाम डाल देना है और स्थान का प्रकार ये रूरल क्षेत्र में है या फिर अर्बन क्षेत्र में है। अगर ग्रामीण क्षेत्र में है तो आप रूरल सेलेक्ट करेंगे, अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो अर्बन सेलेक्ट करेंगे। ठीक, यहाँ पे अब ये 16.6 नंबर पे पहुँचेंगे। यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया रूरल। यहाँ पे आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करना है, यहाँ पे तहसील का नाम, यहाँ पे विलेज का नाम और यहाँ पे पिन कोड डाल देना है। और यहाँ पे डालने के बाद में यहाँ पे आना है प्लॉट फ्लैट का क्षेत्रफल वर्ग फुट में डालना है। जो भी आपका प्लॉट है उसका जो भी क्षेत्रफल है आपको यहाँ पे वर्ग फुट में डाल देना है। तो जैसे मैं यहाँ पे 40 डाल देता हूँ और यहाँ पे प्लॉट या फ्लैट का आच्छादित क्षेत्रफल यानी कि जो कवर्ड एरिया है उसे आपको यहाँ पे डाल देना है। तो यहाँ पे मैं 30 डाल देता हूँ। यहाँ पे आपको निकटतम उपकेंद्र का नाम यहाँ पे डाल देना है, यानी कि जहाँ से भी आपके यहाँ बिजली की सप्लाई आती है, जो आपका निकटतम उपकेंद्र है, सब स्टेशन है, आपको उसे यहाँ पे डाल देना है। अगर पता है तो, नहीं तो आप इसे छोड़ देंगे। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं सुरक्षा जमा ब्याज पर टीडीएस का लाभ लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पैन नंबर भी डाल दीजिएगा, अगर है तो, अगर नहीं है तो आप इसे छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हैं स्थल के वैध उपयोग के प्रमाण यानी प्रमाण हेतु दस्तावेज, जहाँ संयोजन अपेक्षित है, जहाँ पे आपको कनेक्शन लगाना है वहाँ के लिए एक डॉक्यूमेंट, जैसे यहाँ पे हाउस अलॉटमेंट लेटर लगा सकते हैं, हाउस की रजिस्ट्री लगा सकते हैं, हाउस टैक्स रिसिप्ट लगा सकते हैं, रेंट एग्रीमेंट लगा सकते हैं। इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आप जो है यहाँ से लगा लीजिएगा। उसके बाद में यहाँ से जाके अपलोड करिएगा। अपलोड करने के लिए जेपीईजी या जेपीजी या पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए 5 एमबी तक। उसके बाद यहाँ से एक आईडी प्रूफ, जैसे आधार कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, पैन कार्ड हो गया, पासपोर्ट, राशन कार्ड, इसमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर देंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, पहले यहाँ पे एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आपको मैनुअल जो है प्रिंट करवाना होता था, उसे भरना होता था, भरने के बाद में उसे जो है स्कैन करके अपलोड करना होता था। लेकिन अब यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आप खुद से जनरेट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा कि आपके यहाँ जैसे कितने फ़ैन हैं, तो यहाँ पे फ़ैन यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ़ैन कितने वाट का है, यहाँ पे जैसे 60 वाट, 100 वाट, जितने भी वाट का है और कितने फ़ैन हैं यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। ठीक, उसके बाद ऐड न्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी उपकरण आपके घर में है यहाँ पे आ गया और कितने वाट का है और कितने, जैसे मान लो दो है तो दो डालेंगे, मल्टीप्लाई होके जितना भी लोड होगा और यहाँ पे जो है आ जाएगा। और इसके अलावा जैसे आप ये यानी कि ट्यूबलाइट है आपके यहाँ, तो आप यहाँ पे जाएंगे, ट्यूबलाइट देखेंगे और कितने वाट की ट्यूबलाइट हैं आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे फिर नीचे आते हैं, जैसे यहाँ पे 20 और 40, तो 20 वाट की है, कितनी यानी कि कितने हैं, तो जैसे हम यहाँ पे 3 डाल देते हैं। उसके बाद ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से आपके घर में जितने भी बिजली से संबंधित उपकरण हैं, ट्यूबलाइट है, फैन है, हैं, फ्रिज है या फिर और भी जो भी उपकरण हैं, आपको यहाँ पे सभी को ऐड कर लेना है, जिससे कि आप जो है यहाँ पे अपना लोड, यहाँ टोटल आपका लोड आ जाएगा और सारा कुछ यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे बस हमें एक फ़ैन और 3 ट्यूबलाइट ही यहाँ पे जो है दिखाना है। और आप आपके पास अगर ज़्यादा जो है बिजली संबंधित उपकरण है तो आप उन्हें भी जो है ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद में अब आपको क्या करना है, I agree के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में नीचे जो है क्या करना है, आपको सबमिट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे सबमिट करने के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म सबमिटेड सक्सेसफुली, यानी कि आवेदन पत्र सफलतापूर्वक जमा किया गया। अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप के लिए चले जाना है। नेक्स्ट स्टेप पे जैसे आप जाएंगे यहाँ पे देख सकते हैं आवेदक का नाम वगैरह सारा कुछ यहाँ पे आ चुका। अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ पे 3 डेट आपको सेलेक्ट करनी होगी। तो मैं यहाँ से 3 डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ, जहाँ पर कि विभाग के लोग स्थल की साध्यता है तो निरीक्षण करने के लिए जो है नीचे दिए गए तिथियों पर जो है अंतिम 3 तिथियाँ आपको सेलेक्ट करना है। इन्हीं तिथियों में से किसी भी एक डेट को जो है आपको घर में जो है विभाग के लोग जो है वेरिफिकेशन करने के लिए आएंगे, चेक करने के लिए कि मीटर कहाँ पर लगना है, खंभा कहाँ पे है, उसकी दूरी कितनी है, उस हिसाब से वो वेरीफाई करके यानी कि निरीक्षण करने आएंगे। या फिर इसके लिए आपके पास फ़ोन भी आ सकता है, अगर विभाग की तरफ से कोई फ़ोन आता है तो आपको जो है उसका भी जवाब देना है, फ़ोन करके भी जो है आपको बता के आ सकते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे अभी आपको क्या करना है, प्रोसेसिंग फ़ी यानी कि प्रक्रिया शुल्क, अभी आपको केवल 59 रुपये का जो है फीस जमा करना होगा, जो कि प्रोसेसिंग फ़ी है। और उसके बाद में जब विभाग के लोग आएंगे, आपकी जहां पर भी मीटर लगना है उस स्थल का निरीक्षण करके लेके जाएंगे और वहां से जब लेके जाएंगे साध्यता की जो रिपोर्ट है यानी कि वेरीफाई इंस्पेक्शन करने के बाद में जो है वेरीफाई कर देंगे आगे से जाके, तो जब उसके बाद वेरीफाई हो जाएगा तो उसके बाद जो मेन पेमेंट है जिसमें कि मीटर चार्ज वगैरह सारा कुछ जुड़ता है, तो वो चार्ज जो है आपको बाद में जमा करना होगा। तो यहाँ पे भी केवल 59 रुपये का पेमेंट करना है। यहाँ पे आपको नीचे जाना है और क्लिक here to agree के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे नीचे प्रोसीड टू पे, यहाँ पे डेट देख लीजिएगा छः सात आठ दो, यानी छः सात आठ फरवरी मैंने सेलेक्ट किया है और यहाँ पे प्रोसीड टू पे के ऊपर क्लिक करता हूँ। और क्लिक करने के बाद में अभी पेमेंट वाला पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, डे, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड। सबसे अच्छा है कि अगर आपके पास फ़ोन पे, गूगल पे है तो आप एक क्यूआर कोड जनरेट करिए, क्यूआर के ऊपर क्लिक करिए और उसके बाद में मेक पेमेंट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद फिर से प्रोसीड विथ पेमेंट के ऊपर क्लिक करिएगा तो यहाँ पे एक क्यूआर कोड इस प्रकार से आपके सामने जनरेट होके आ जाएगा। इसे आपको क्या करना है, अपने फ़ोन पे, गूगल पे से आपको स्कैन कर लेना है।
तो मैं इसे स्कैन करके पेमेंट कर देता हूँ। तो मैंने पेमेंट अपने मोबाइल फ़ोन से कर दिया, पूरा कंप्लीट कर दिया। अभी थोड़ा सा हम वेट करते हैं और उसके बाद में पेज जो है अपने आप ही जो है रिफ्रेश हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पेमेंट हो गया और यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट यानी कि अगले चरण के लिए आपको जो है जाना है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पे देख सकते हैं ये तीन स्टेप पे आप पहुँच चुके हैं और आपको टोटल आठ स्टेप यहाँ पे कंप्लीट करने होंगे। अब इसके बाद सारा स्टेप जो है बहुत ही ईजी है। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो आवेदन है Uttar Pradesh power corporation limited को जो है आवश्यक कार्यवाही हेतु प्रेषित कर दिया गया है। विभाग द्वारा निरीक्षण के पश्चात जो है साध्यता रिपोर्ट अपलोड करने के उपरांत आप आगे की कार्यवाही जो है पूरा कर सकते हैं। यदि विभाग द्वारा कोई भी प्रश्न पूछा जाता है तो उसका उत्तर आपको अवश्य देना है। तो अब क्या करना है, आपको इंतजार करना है। जैसे ही आपकी साध्यता की रिपोर्ट जो है आपके यहाँ वेरीफाई करने के बाद में साध्यता की रिपोर्ट अपलोड कर दी जाती है, तो फिर से आप जब इसे चेक करेंगे तो यहाँ पे अगला स्टेप के लिए आपको जो है यहाँ पे बढ़ जाएगी। जैसे अभी तीन है, फिर चौथे स्टेप के लिए आप आगे जा पाएंगे। तो अभी आप यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते हैं। अब हम इंतजार करते हैं, उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस हम आपको फिर बताएंगे इसी वीडियो। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लगभग छः दिन बाद यहाँ पे जो यानी संयोजन सांद्रता की जो स्थिति है उसे ओके कर दिया गया, यानी कि यहाँ पे रिपोर्ट लगा दी गई, यानी कि इसका वेरिफिकेशन कर लिया गया कि जहाँ पर भी कनेक्शन लगना है ओके है विभाग के द्वारा, और यहाँ पे ओके कर दिया गया। अब उसके बाद में आपको क्या करना है, नीचे प्रोसीड टू नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपके सामने ये पेज खुल के आ गया, जो भी आपको अनुमानित फीस जो है जमा करना है। यहाँ पे देख सकते हैं जो भी चार्ज यहाँ पे जोड़े गए हैं, मीटर का चार्ज कितना है, अदर चार्ज कितना है, सारा कुछ जीएसटी वगैरह जोड़ के यहाँ पे देख सकते हैं तेरह सौ छः रुपये का यहाँ पे जो मेन पेमेंट है इसका भुगतान आपको करना होगा। और ये जो है हर एक जगह के लिए अलग अलग है। अब ये डिपेंड करता है ग्रामीण क्षेत्र से अप्लाई किए हैं या फिर नगरीय क्षेत्र से किए हैं। इसके साथ ही आप जैसे मध्यांचल का है, आप दक्षिणांचल या फिर उत्तरांचल, हर एक जगह का अलग अलग है। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेक कर लीजिए कितना पेमेंट है। यहाँ पे हम प्रोसीड टू पे के ऊपर क्लिक कर देते हैं, जिसके बाद आप इस पेमेंट वाले पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पे credit card, debit card, other debit card और जो है यहाँ पे internet banking, wallet, Q R, UPI, कई सारे ऑप्शन पेमेंट के दिए गए हैं। तो यहाँ पे सबसे आसान है कि अगर आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम चलाते हैं तो आप जो है क्यू आर पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में यहाँ पे एक मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलता है। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे, प्रोसीड विथ पेमेंट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो एक क्यूआर कोड जो है आपके सामने जनरेट होके आ जाएगा, उसे स्कैन करके आप पेमेंट कर दीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं क्यूआर कोड आ चुका है, मैं इसे स्कैन करता हूँ अपने फ़ोन पे से, उसके बाद इसका पेमेंट कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली जमा हो चुका है। यहाँ पे अनुमानित लागत के भुगतान की स्थिति यहाँ पे देख सकते हैं, स्थिति यहाँ पे सक्सेस दिखा दिया। तो पेमेंट जमा होने के बाद में जैसे आप पेमेंट कर देते हैं कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आ जाएगा। और किसी कारणवश अगर आपका पेमेंट फेल हो जाता है तो आपको सात आठ घंटे के बाद ही दोबारा पेमेंट करने का ऑप्शन मिलेगा। वहाँ पे टाइमिंग चलता रहता है, आठ घंटे बाद आप दोबारा पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर पेमेंट सक्सेस हो जाता है तो इस प्रकार से जितना भी अमाउंट आप जमा करेंगे वो सक्सेस करके यहाँ पे आ जाएगा। और यहाँ पे आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर, जैसे आप प्रोसीड टू नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं हम छठवें स्टेप पर पहुँच चुके हैं।
और यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर ये प्रिंट इनवॉइस यानी कि इसका प्रिंट जो लेना चाहते हैं जिसमें आपका पूरा यहाँ पे आ जाएगा कि कितने रुपए का आपने पेमेंट किया है, सारा कुछ इसमें आपका डिटेल देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप इसे जो है प्रिंट कर सकते हैं। तो हम इसे जो है पीडीएफ में अपने कंप्यूटर में जो है सेव कर लेते हैं। उसके बाद में आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट स्टेप के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड टू नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आप जो है इस वाले पेज पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है क्या आपका स्थल जो है मीटर लगाए जाने हेतु तैयार है, तो आपको यहाँ पे यस कर देना है। और यस करने के बाद में यहाँ पे संबंधित दस्तावेज अपलोड करने के लिए मांग रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है संबंधित दस्तावेज अनापत्ति प्रमाण पत्र अपलोड करें, यानी कि किसी प्रकार की हमें अनापत्ति नहीं है तो इसके लिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, लेकिन ये ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तब भी आपका मीटर लग जाएगा। तो हम इसे इसमें कुछ भी नहीं करेंगे। उसके बाद नीचे जाएंगे, यहाँ पे मीटर लगाए जाने हेतु जो है तीन तिथियों का इसमें से आपको सिलेक्शन करना है। तो यहाँ पे हम ग्यारह फरवरी, तेरह फरवरी और चौदह फरवरी कर लेते हैं। उसके बाद में सबमिट यानी कि दर्ज करने के ऊपर नीचे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये प्रोसेसिंग में चल रहा है। और यहाँ पे आ गया कि पूर्णता जो है विवरण सफलतापूर्वक सहेजा गया। और ये जो है अब आपको क्या करना होगा, इसके लिए इंतज़ार करना होगा। और जो भी आपने डेट सेलेक्ट किया है इन डेट के अंदर में आपके यहाँ जो मीटर है वो लग जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मीटर लगाए जाने हेतु जो अंतिम तिथियाँ हैं यूपीपीसीएल को प्रेषित कर दी गई हैं और जो भी सूचना होगी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे अब बिल्कुल लास्ट स्टेप बचा है, हम सातवें स्टेप तक समझ लीजिए पहुँच चुके हैं। और सातवें के बाद जैसे आठवां मीटर लग जाता है यहाँ पे आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में जो है क्या शो करेगा, आपको कौन सा यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो है डाउनलोड करना है, इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लगभग एक सप्ताह के बाद में फिर से अपनी यूजर आईडी और पासवर्ड डाला। उसके बाद में जैसे लॉगिन किया, new electricity connection application form के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपकी डिटेल के साथ में यहाँ पे देख सकते हैं वर्तमान स्टेटस यानी कि वर्तमान स्टेप जो है आठवां स्टेप पर पहुंच चुका है, जो कि bijli connection का लास्ट स्टेप होता है। तो मैं सामने इसके प्रोसेस यानी कि प्रक्रिया के ऊपर क्लिक करता हूँ, जिसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एक से लेके आठ तक पूरा यहाँ पे ग्रीन हो चुका है, यानी कि जो कनेक्शन होने की प्रक्रिया होती है पूरी तरह कंप्लीट कर दी गई है। अब हम इसे स्क्रॉल करते हैं, नीचे जाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको देखने के लिए मिल जाएगा अकाउंट डिटेल यानी कि खाता विवरण, विद्युत संयोजन संख्या जो कि इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन अकाउंट नंबर होता है, जिससे आपको बिजली का बिल जमा करना होता है। तो आपका कनेक्शन की प्रक्रिया पूरी तरह कंप्लीट कर दी गई है। आपका जो विद्युत संयोजन संख्या है, खाता संख्या यहाँ पे आ चुका है, आप इसे नोट करके रख सकते हैं क्योंकि इसी से आपको बिजली का बिल जमा करना होगा। बाकी अगर आप इसका सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड कनेक्शन सर्टिफिकेट का ऑप्शन है, आप इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पीडीएफ जो है डाउनलोड हो जाएगी, आप इसका प्रिंट निकलवा सकते हैं। यहाँ पे जो है कंज्यूमर का नाम और यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर भी दिया है, सारा कुछ दिया गया है। साथ ही ये जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि this is generated यानी computer generated certificate, hence no signature is required. तो यहाँ पे आपको किसी की सिग्नेचर करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आपको इसे प्रिंट करके अपने पास रख लेना है। अब आपका जो कनेक्शन है कंप्लीट हो चुका है। बाकी अगर आप किसी अन्य सहायता के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो आप उन्नीस बारह पे जो है कॉल करके जो है उसके बारे में पूछ सकते हैं। तो यही रहा जो है उत्तर प्रदेश यानी कि बिजली कनेक्शन करवाने का पूरा प्रोसेस, जो कि मैंने शुरू से लेके जो है मीटर लगवाने तक का और सर्टिफिकेट डाउनलोड करने तक का पूरा प्रोसेस बता दिया। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।